प्रादे रादे जैशिया राम अपन राध्यस्तान की चित्रे सेल्या पढ़ रहे हैं का तक पढ़ लिया था राष्न चित्रे सेल्यू में अपने अगर दुम्डा डिस्पूल पटे साइगा कि चित्रे सेल्यू की बात कर रहे हैं जो साथी अगर कोई नया आया है और जो पले से पढ़ रहे हैं विद्यार की उनके लिए भी नया है तो ओल आवर हम जो वाल में बेटे हों सब के लिए यह टोपिक नहीं टोपिक हैं है कि दो चित्रे सेल्य पंट्ट सोगयुसार चोगी जानकरिया अपने कल वाली क्लास मिली थी की चित्रे sila को विकास किस प्रकार से हुए क्वा कहां पर चित्रों क्यम्राद हम को मिले है आदधी मानमकालक के और उसके बाद रसी छित्रकार पूराना ना चित्र कार राजसान चित्रसेले को शांसलती वे बोगोलिव दश्टी से चार इसकुलों बाड़ा था मкихण पैला शुत्पूर मेवार इसकूल की अंथक ही था हम था उदन ड्रेपूर प्रव вже जित्र शेली ना थुद्वार चित्र शेली त्रीमंने मारवाड शुत्र पर पर चुके थे तीसरा पार्ट भी हमने शुरुआत की थी धुंडार इसकुल के अंतरकत हम बात करने वाले हैं धुंडार इसकुल अपने जैपुर चित्र सेली की अपन चर्चा कर चुके थे अब जो हमारी नई जो चित्र सेली है और वो है अलवर चित्र सेली के अपन या बात करने वाले हैं अलवर चित्र सेली की बात करें उसे पले कल हमने कितना पढ़ा घर जाके हम पड़ेक नहीं पड़े पलंग पे कोपी पड़ी या पड़ी या आप पलंग पे पड़े या पड़े दोनों ऐसे हैं तो उनकी भी अपन यहां चर्चा कर लेते तो नो मिंट आपको कोपिया बं प्रसना पूछ के चलेगा हूं मापी चाओं आपसे प्रसना पूछ रहा हूं लेकिन मेरा टेस्ट करना ज़रूरी है कि मैंने पढ़ाया जोगा आपको याद हुआ कि नहीं हुआ आओ कोप्या बंद करें सबसे पले तो फिर हम सिर्यसली हम उसका आंसर दे पाएंगे अंगुली नहीं करने कोपी में भी बिलकुल शांती से बेटे तो अपन कुछ प्रसन के जवाब दे पाएंगे चालू करें प्रसना आचा जिससे पूछ वही जवाब दे इस बीच में अपने वह पॉपकॉन होते पूपकॉन के तरह पूदकना जिससे पूछ वही जवाब दे पूछू मंजु को और रमेस बोल पड़े तो वह भी घड़बर है अपने आपको मंजुना बनावे जो रमेस है और रमेस है वह अपने आपको मदुना बनावे फ्ली शुरुवात करते हैं प्रसन की किया गया था नेवआर का दूसरा अब यह बाद मैंने कहां लिखक है आपको पता है तो रहा नीगरत की तर रही है और किस गृद्य शुवा को यह तो इस बोले बट्टू, सुपासना चरित्रम, यह यू कहना चारिये, कि 1423 सिश में, राना मोकल के समय, पित्रकार, हिरानन्दने, रोकुल पाटक गाउं, अर्था देलवडा गाउं में सुपासना चरित्रम गरंथ को चित्रित किया, और यही गरंथ मेवार का दूसरा पराचिन संतम चित्रा, वेरी गुड, आपके लिए मेरी ओर से डेरी मिल की चोकलेट मिलती है, 10 रुपे की, लेकर आपको खानी है, ठीक है मैं, 10 रुपाद में मैं दे दूँगा, अच्छा लगा, आज प्रस्न का जवाब मिला है, तो मैं यू मान सकता हूं, फ़ले एक विद्यार् करते है, राजी का पहला आदम कद चित्र किसका और किसने बनाया, अब जिसको पूछू, वो जवाब दे हाथ कड़ा कर दीजेगा, राजी का पहला आदम कद चित्र किसका और किसके द्वारा बनाया गया, हाजी, इस्वरी इस्वर शिय ने बनाया और किसके लिए उस्वर शिय क्हाई इश्वरी सीन का साइव राम ने रहें नौना ये ए गलबर हो गया सप्सम sheer ये तो जेवाब आपने दिया लेकिन स्थ्वोल्टा सिदह देहे बाकि जवाब तो इस जैपुर के साथ सक इसरी सियंका आदम कद्द चित्र प्रोटेट चित्र चित्रकार साहिव राम द्वारा बना गाए अपने बात करें ना आप लोग वन का इस बिल्कुल साहिव राम द्वारा बना गाए शाहिव दिन तो हमारा मेवाड का है ठीक है समझ आया चलिए आगे बात करते हैं अगले प्रस्ण की और बढ़ते हैं अगला प्रस्ण है जोदपुर के किस साथ सक के सासंकाल में जोदपुर चित्र सेली पर नात समधाय का प्रभाव पढ़ने लगा बड़े बहले भाईया जो ओपीस में मेरे सी मिले थे उनी को पूछ रहा हूँ लोग भी समय रहा जोदपूर के किस सासक के सासंकाल में जोदपूर चित्र सेली पर नात संपदाई का प्रभाव पढ़ने लगा हाँ और सा सासक था मान सिंग जोदपूर का मान सिंग या जहिपूर का मान सिंग जोदपूर का मान सिंग जोदपूर के सासक माहिन सिंग की समय नाथ संवदाई का प्रभाव जोत्पु चित्र सेली पर आने लगा चलिए आगे बात करते हैं अगला जो प्रस्ण है कि राज्यस्तान में पूराणी कत्थाओं पर आधारित राज्यस्तानी सेली में नहीं चित्र किस नाम से जाने जाते हैं मतरन कला के प्रमुक चित्र का कौन कौन है इस भाई के अलाव और किसको आते हैं पर इस से पूछेंगे मतरन कला के प्रसिद चित्र कार कौन कौन है पंड़ जी अरे राजा यूं क्या करें इसको पता है मुन्ना लाल मुकुन चंदूलाल राम किशन और जाय किशन यह मतरन कला रिका ने की और यह मतरन कला हमारी मिका ने चित्र से लिकी एक प्रमुक विश्यस्ता के लाती है थोड़े थोड़े अभी हम कमजोर हैं थीन चार प्रसंद की उसमें से तीन या चार विद्द्यारती हैं जुनों थे जवाब दिया है तो आप अगर इस तरह से हम पढ़ेंगे तो क्या होने वाला वाउन के सामने आईना आपके सामने हैं शादी करनी किनी करनी है है हவो शाधी करनी है पहले पढ़ लेना है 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 चाली की बाद आपको पढ़ने का मोगा ना theres बात करते हैं जो नए साथी उनक को पूराना साथ के साथ हम बात करें थे अलवर चित्रिशली के बात करेंगरें कि अहांगरेंग करेंगे हम पड़ा वो सेम टूसेड़े नहीं लेगा करते हैं कि अलवर चित्रिशली का विकास किस राजय के सासन अलव विकास हुआ है वो राव बक्तावर सिंग का सासन काल, राव बक्तावर सिंग का सासन काल, राव बक्तावर सिंग का सासन काल, राव बक्तावर सिंग का जो सासन था, वो हमारा अलवचितर सेली का विकास काल कहला आता है, अलवचितर सेली का विकास हुआ था इस सासन के सासन क स्वारणियूक की बात करते है इसका जो स्वारणियूक थू там याला राजा जो अलवार के महराजा महराजा उैं रोक ए महराजा और वो किस चित्र सेली का स्वन्यू काल कहला था, एसा प्रसन आपके एकजाम में प्रबल संभावना रगता है, याग करके जाएँ, एकजाम आएगा, इंपोर्टेंट है, हर पॉइंट इंपोर्टेंट है, राज्यस्तान में अगर हम टॉपिक की बात करें, आटेंग कल चकी, तो यहाँ आपको गोडा और मौर मिलेगा, गोडा और मौर, जैसे जैपूर में था, सेम ब्याईविस्स था, हमारी अलवर में भी रहिए, गोडा और मौर, और फिर बात करें, प्रमुक जो व्रक्स जो रहा है, प्रमुक व्रक्स, तो व्रक्स सेम हमारा जैपूर वाला ही पीपल और बर्गद ये वरक्स हमारी अल्वा चित्र से लिके प्रश्ट बूमे में चित्रकारों द्वारा चित्रित के यहां तक लिखिएगा फिर आगे बात करते हैं अलव सितित्रेकाई जो विकास हुआ है राव बक्ताव सिंह के सासंकाल में हुआ है इस चित्रेसिली का सोनव काल महाराजया विने सिंह का सासंकाल के लाता हैं दल ri प्रमुक व्रक्स में बात करें जो प्रश्ट में चीतर दोए वो पीपल और बर्गत हमारा वर्ट वक्स के ला रहा है लिखाब ने फिर हम बात करें इसके रंगों की बात करते हैं जो प्रमुक रंग में था प्रमुक रंग तो यहां प्रमुक रंग में हरा रंग मिलता है च अलवर चित्र सेली में प्रमुक्त और पर चित्रित किया गया है इस रंग से चित्रित किया गया तो तिन रंग आपको मिलेंगे अलवर में हरा, निला और सुनहरा सुनहरा मिलब गॉल्डन कलर सोने जैसा कलर है ना वो कलर आपके चित्र आपको अलवर में दिख़ए देते हैं इस घ्रंत को चित्र किया उसकी भी चर्चा करेंगे उससे परले बात करते हैं इसके चित्रकार के लिखे का चित्रकार कौन-कौन रहे है? चित्रकार चित्रकार है बलदेव गुलाम अली दिखे का चितका में डालू राम और सालिग राम यह हमारे अलवचित्रसली के प्रमुख चित्रकार हैं यह दखना अलवचित्रसली के प्रमुख चित्रकार अब इसकी विशेष्टाओं की बात करें क्या आपको इसके विशेष्टाओं में दिखे देता है तो पुरूसों के जो चित्र हैं उसकी बात सबसे पहले विशेष्टाओं विशेष्टाओं क्या है तो इसकी बात रहें पुरूसों के चित्र जो है उसमें गोल आखे दिखाए गई है लिकले ना गोल आखे गोल आखे अलवर है अलवर में पुरूसों के आखे कैसी है गोल आखे है और पतले होट पान से रचे हुए पान से रचे हुए अब आप देखो होट कैसे है कितने बड़ा होट है पुरूस के ऐसे महिला के होट मिलेंगे आपको लेकिन एक चित्रसेली में महिला के जो लिप्स है यह मोटे मोटे भारी होट कहां देखने को मिल रहे है जैपो चित्रसेली में है ना बात करीते हैं पर ने जैपो चित्रसेली के जो महिला के चित्रे है उसमें महिला के जो होट है भारी भारी होट है देखा आपने लेकिन जैसे हम यहां है अलवर में तो पुरुस और महिला दोनों की बाते करते हैं तो पुरुसों के होड कितने बिलकुल पतले रही हों पतले अब पान खाया वाई नहीं है लिबिष्टिक कम चाहिए लेकिन जैपूर में ज़्यादा जाई थी तो यहां लिबिष्टिक की भी तो पी गले में रुमाल सीघ्टिक सिजव़वान पढाई तो यहां पतले वह भी पान से रचे वह वह सिपर टोपी गले में रुमाल लड़का है किसा दिखता होगा पुरुस क्या उस पुरुस को ऊपिए कर सकते हैं gdzieś क्या कर सकते हैं इस प्रकाओ का पुरुस को को चॉय चाली च्प लिंक को देगा गार्टून्स को इसा देखा हो एक दम जो टोपी पहने रखी है जोल को अंखें पजले बज़े कर सरच कर दाथ करता है दिखाई दे पहुमारा अलोर्स छीत्रे से लिखा घर बात करते हैं इस सी चित्रों में बॉन आखे सेम चलेगा पीछे बेटर ग्राण से बेटर हैं नाल खुली आगा कि महां मत बेटो तो भी चलेगा मेरे हिसाब से एकदम कभी आप मेरी बात से हाँ हाँ करके इतना जूट जाएंगे तो चाकर पर जाएगा अगे शिट खाली है यहाँ यहाँ जाए फी यह अंतल म्रास्तपर बेटे हो इसली विए थोटाह आगे हो साद डर लगने लगा और ने का पिssैनि कल सकते है इस्त्री चेटरों में गोल आखे पतले होट पान से रचे हुए इस्त्री चित्रों में घो लाखे पतले होट पांस से रचे हुए यहां तक तो लिखे नहीं है पतले होट पांस से रचे हुए और पाव में पाईजे पहने दिखाया है तो यह हमारी मैला दिखे देती ही अलवर की चेरा दोनों का सेम दिखाया है पूरूस मेला का आखे गोल है और पतले होट पांस से रचे हुए लेकिन मैला ने क्या पहने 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 दिखाया है अब हम इस चित्रे से लिखी अगली विसेस्ता की बात करें तो हमारे जो यहां के सासकते बक्तावर्सिंग तो लिखीन का चित्रों में एक चित्र में एसा लिखो एक चित्र में राव बक्तावर्सियों को जंगल में एक चित्र में राव बक्तावर्सियों को जंगल में सादू संतों से धार्मिक चर्चा करते दिखाया गया है सादू संतों से एक चित्र में राव बक्तावर्सियों को जंगल में सादू संतों से धार्मिक चर्चा करते दिखाया गया है अच्छी बात हमारा इस चित्र सली में दिखाया गया है कि जो अल्वप चित्र से लिए के जो वीकास काल की बात करें तो राव बक्तावर्सियों का सा... बगतावाशिंग को क्या करते दिखा है धार्मित चर्चा करते हुए जंगल में किसी से साधू संतों से हम यू कह सकते हैं यह एच्छे राजा रहे जो धर्म के प्रति गनिष्ट है उनका गनिष्ट संबंद्रा है फुर्ण हम बात करते हैं बात करेंगे जिनका सासंकाल स्व बल्देव उदे राज माध्यम उदे राज गुलाम अली के माध्यम से के माध्यम से गुलिस्तान की पांडू लिपी गरंथ को गरंथ का नामे गुलिस्तान की पांडू लिपी गरंथ को हीरे जवाहरात की शाही कोश्ट में सुनहरा रंग से चित्रित करवाया हीरे जवाहरात की शाही कोश्ट में सुनहरा रंग से चित्रित करवाया हीरे जवाहराप हीरे जवाहराप मना सुने चाह रंग जिसको पन क्या बोला है सुनहरां से कौन सा गरंथ की पांडू लिपी गरंथ कोश्ट तो गुलिस्ता की पांडूल लपी गरंद की रचयता है वो है शेक शाधी कौन है शेक शाधी तो तो नीचे नीचे आप ढान लिखा उसी के नीचे लिलो गुलिस्ता की पांडूल लपी के रचयता शेक शाधी इसा लिख लेजेगा यह कहीं साहिती में पुछ ले तो आपको याद रत नहीं है, कि इस ग्रंथ की रचेता कर यह म special回. या इस ग्रंथ को किस न लिखा यह पूछ लिया, किस रंगोर से रिचित किया गया तो सु मनदर जिसको अपना को बुछते हीरये जवारबत कीलिश- वह किस समय रचित किया गया तो तो वीनेर सिं़ के समय रचित किया तो ने किया तो वल्देव उधराज भुला मनीं द्वारा चितित किया ले मैं ऐसे समाँज़ा प्रसन वा इस लाइन पर अनएख चा अंत्र सब्सकर जाना है पूराण फेपर अठायाख कर देखेंगे एक प्रसना आपको मिल जाएगा वि मंगल सिंग के समय राजा मंगल सिंग के समय चित्रकार मूल चंदने हाथी दाथ की पट्टी पर सुन्दर चित्र बनाएं सुन्दर चित्र बनाएं राजा मंगल सिंग के समय चित्रकार मूल चंदने हाथी दाथ की पट्टी पर सुन्दर चित्र बनाएं हाथी दाथ की पट्टी पर सुन्दर चित्र बनाएं अंक। को अगर आपको पता हूँ हम जैपुर पहुंचते हैं पर जापर जाते तो वहां एक चित्र का मिलेगा लाल चंदन Bürgerं तो जैपूर गयक तो वहां पर ऐसको आप अपने हम जैपूर में लालचनि नìnहें हाथिों की मिन जैपूर में पनां जैपूर ρέकी जैपूर में लालचंहों मोड़भिल की चितरप ड़ाया हैं। दोनों हाती के चित्र है, चंद दोनों अलग लग है, सेलिया दोनों अलग लग है, तोना करके आपको समझा दिया है, ठीक है, नेश्ट अगली बात, राजी की एक मात्र चित्र सेली, जहां गणीकाओं कोश्ण को वेश्याओं के सर्वादिक चित्र मिले, सर्वादिक चित्र बने, गणीकाओं के सर्वादिक चित्र बने, राजी की एक मात्र चित्र सेली, जहां गणीकाओं कोश्ण वेश्याओं के सर्वादिक चित्र बने, वेरी इंपोर्टेंट यह एकजामा आने जिसा प्रस्न है आ सकता आपके एकजामे पूछा जा सकता है कि राज्यस्ता की ऐसी कौन सी चित्र से लिए जहां घणिकाओं के चित्र आपको देखने को प्रचुर मात्रा में देखनों को मिलते हैं तो वह हमारी अलवर चित्र से ल प्रत्य। परिशा, जीवन में बहुत इंपोर्टेंट गणिकाउं की बात करते हैं सबसे बले बात करें कि वयाशाओं का मंदीर कि राज्यस्तान के कि राजास्तान के किस मंदिर को वयाशाओं का मंदिर केते हैं या पात्रिया रो देवल नाम से ज़ादे Cinema, लिए वह रो अपके एक जामें पूछा जा सकता है common sa bandir है, कौन respect बंदिर जिसको पार आपर्यारों दिवुरों कहते है तो मंदिर अमारा नेमिनात मंदिर नेमिनात जेन क्यों सब्सक्राव मंदिर और यह मंदिर अमारा रनगपूर में रनगपोर कहा परता है यहां बिल्कुल रनकपूर रनकपूर पाली में यह मंदिर बना हुआ है अब वहां कोई वेश्या नहीं है न वेश्याओं के चित्र लगे हो है यहां नेमिनाज जी की मुर्ति है जो हमारे जेन दर्म के 22 तिर्दंकर है उनकी मुर्ति है तो यहां नेमिनाज जी की मुर्ति है उसके मंदिर के बाहर गुमध बना हुआ गुमटी देखे हो कि आपने उस गुमटी पर मैला और पूरुष को नग नवस्ता में दिखाए गया है बिल्कुल नग नवस्ता में अब नग नवस्ता जो दिखाए गई है तो हमारे मनुष्य के इसका अर्थ क्या है वो समझा रहो मनुष्य के जीवन में चार पूरुषार्थ होते हैं चार पुरुषात है पौन कोन से हैं दर्म आपने च्टी ङौस्प Thanks all प्रूस भर्ण मोख में अब हम सब का कर रहे हैं और आगे बढ़ beginner है को धर्म का भी पार嗎 कर रहे हैं हम अपने दर्म का प्रचाव करते हैं हम आप ज़ान के इस्ट देव को हम याद करते हैं जो भी हम बोलते हैं, अर्थ का भी काम कर रहे हैं, मैं भी कर रहा हूँ, आप लोग भी बहुत जल्द करेंगे, परिक्षा पास करते हैं, अर्थ कमाएंगे, काम जो पुर्षात हैं, परिवार की बात करता है, इस पुर्षात को हम लेकर चल रहे हैं, और मॉक्स की काम ना करत हैं कि अब मेरे को मॉक्स मिल जाएं कि अब डंक से मिली तूटी तनी कुर्शी देख लेना बाकि सारे बच्चे परिशान हो रहें आपको देखें तो हर व्यत्ती चाहता है कि मेरे को मॉक्स मिलें लेकिन मिलता नहीं है मॉक्स किसको मिलता है जो काम पुरसात को छोड़ देता है और काम पुरसात को छोड़ने वाले हैं हमारे विशेश तोर पर जेन मुनी जेन मुनी होते हैं वो परिवार को साधी करने के बाद भी परिवार को छोड़ देते हैं वो धर्म का पालंग करते ह को मौक्स प्राप कर लेते और हम सब मौक्स प्राप नहीं करते हैं हमारी मिर्ति होती लेकिन हमारा मौक्स नहीं मिलता है हम बटकते ही रहते हैं इसलिए हम चीरा बाबजी बन जाते हैं यहां नगन अवस्ता में दिखाने का मदलब यह है कि आपको इस अवस्ता को छोड़ना पड़ेगा तब ही व्यक्ति को मौक्स मिलेगा यह एक उद्देश दिया गया है इस मंदिर के उपर गुमत पर बनेगे मूर्तियों से इसलिए इस मंदिर को अपन क्या बोलें पात्रियारो देवरो या वेशाओं का मंदिर के नाम से जानते मेरी बाद आप समझ गए क्लियर हो रहा है आपको सबको आगे बढ़े सेटन बाद एक और मात करें कि प्रसें कुछ लें कि वेशाओं की चित्रसेली कोईसी है वेशाओ की चित्रसेली तो आपका आंसर क्या हो जाएगा यह भी हमने पढ़ लिया अलवा चित्रसेली वेशाओं की चित्रसेली के नाम से जानी जाती यह भी आपके एकजामें प्रसर पूछा जा सकता देखो वेशाओं नाम से हमारे पास दो-तिन चीजे चो आपको मैं दे रहा फिर बात करते हैं आगे फिर बात करते हैं वेशाओं का महल वेशाओं का महल की बात करते हैं वेशाओं का महल वेशाओं का महल है और वो महल है हमारा विने विलास महल है विने विलास महल और यह जो महल है यह महल भी हमारा अलवर में इस महल की दिवारों पर वेशाओं के प्रचुर मात्रा में गणिकाओं के प्रचुर मात्रा में चित्र बने हुए है एक और बात एक फेमस वेश्या हमारे राजस्तान की रही है जिसका नाम था वेश्या ननी जान वेश्या ननी जान ननी जान एक तो जान किसको केते हैं आपको पता है एक तो जान अपनी जान सर समा सुधारक दयानान सरस्विती जी को जहर दिया था वो थी नन्नी जान बगतन बगतन की गोत्र होती है जाती केलाती बगतन क्या है बगतन गोत्र है जो इस प्रका का अब वेशा किसको केते हैं कि वह मैला जो अपने सरीका व्यापार करती है वो वेशा केलाती वो मैला जो टो लिख लिनका इन होने लैं कि द्यान जी को रहा नंद जी है को जहर दिया लिख लो श्वार स्वाती को जह दिया कि यह आपकी चार भातें से एकजाम पूछे याद रठना नोट करके इसी के निचे लिखलो याद रिये जाएगा आपको अन्ती में लाइन ओल लिखनी है आपकी अलवा चिते से लिखी कि ये सेली सर्वादिक अंग्रिजी सेली से प्रभावित होई अलवा चिते सेली में बात और लिखले ना कि ये सेली सर्वादिक अंग्रिजी सेली से प्रभावित होई ये तरसाथ यो मारा राजस्तान का ढूंडारस इसकूल का एक चिते सेली जिसका नाम है हैं पन्मर्ण चित्रसेली ज़िए कर आँ यहां तक समझ में आए आब लोगों को आगे बढ़े जो नए संहाथ ही उनको भी समझ मा रहा है चली अब हम बांत करते हैं अगली चित्रसेली क अगली चित्रसी के छोटी सी चित्रसी पर सेली यहार दुन्डाद लिखो, जली लिखो, ये पॉइंट बना लेना, वेश्या संदर में कुछ बाते, एकजाम कही पूछे दे, लिखा नहीं क्या आपने? कि छोटी सी चित्र से लिख, उद्विद हुई थी, उसके लिख दिया बठा, चली हम बात करें, उन्यारा, सबसे बले बात करें, यह चित्र से लिख, किसकी उप चित्र से लिख, सबसे पर बात करें तो उप चित्रसली की बात करें तो किसके उप चित्रसली है तो यह हमारी ढूंडाड इसकुल की यह हमारी उप चित्रसली के रूमे जानी जाती है फिसकी बात करें सम्मिस्रन किसके यह सम्मिस्रन से बनी है उन्यारा तो यह बनी है जैपूर एवं मुंद चित्रसली से इस चित्रसली का उद्व हुआ तो उन्यारा चित्रसली के मम्मी पापा कौन है तो जैपुरो बुंदी है ऐसा समझेगा मिसर किसका है जैपुरो बुंदी से किसका है उन्यारा का किलियर फिर बात करते हैं छोटी सी बात करते हैं इसके चित्रकार की इसके चित् बात करते हैं फिर बात करते हैं इसकी विशेस्ता की क्या विशेस्ता हमारी इस चित्र सिली में रही है तो विशेस्ता में बात करते हैं तो चित्रकार मिर्बक्स द्वारा चित्रकार मिर्बक्स चित्रकार मिर्बक्स द्वारा राम सीता लक्ष्मन के सुन्दर चित्र बनाए गए और सेकंड विसेस्था की बात करें तो महराजा सरदार सियं के समय यहां उन्यारा के जो थे सासक महराजा सरदार सियं के समय जनाना महल और मरदाना महल मैं सुन्दर चित्र बने मैं चित्र बने लिख लीजेगा यह थी यहमारी उन्यारा चित्र से लिए चोटी सी उपचितर से लिए डुन्डार इसकोल की दिकेगा मिशरण है जय कोरोब उन्दी जितकारे दीमा और मीरबक्ष दो बाते हैं एक चितकारे मीरबक्ष ने राम सीता लक्षमन जी के चितर बनाए है और मारदा सर्दा सिंग समय जनाना महल और मरदाना महल की दिवार उपर सुन्दचित्र दिखाए गए हैं ये था हमारा सात्यु बुंडार स्कुल्ड की एक उप्चित्र से लिए अर्ष्व होगगगई आर दो अर्ष्वर की एक लिए हैं लिख दिया, अब हम नेश्ट और अंतिम चित्रसेली की बात करें, और वो है अमारी डूंडार इस्कुल की, वो है अमारी सेखावटी चित्रसेली, लिखेगा सेखावटी, सेखावटी चित्रसेली, अमारी डूंडार इस्कुल की ही चित्रसेली की रुप में जानी जाती है, अब सबसे बहले बात करें, सेखावटी चित्रसेली का ओपन नाम की बात है, इस चित्रसेली का ओपन नाम क्या है? बड़या प्रस्ण है, इंपोर्टन प्रस्ण है, एक्जामें आ जाएगा, वो पुछा भी जाता है, कि सेकाड़ी सित्र से लिखो, या सेकावटी की हमिली को, क्या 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 तो open air art gallery के नाम से जाएगा, क्या बहुते हैं, open air art gallery, लिखेगा, open air art gallery, नाम से इसको जाना जाता है, सबसे पहले बात, open air art gallery के नाम से जानते, अब इसके प्रमुख रंगों की बात करते हैं, प्रमुख रंग कौन कौन से, जो अमारे सिकाड़ी चित्र सेली में रंगों का इस्तमाद हुआ है, तो यहां पर कथाई, कथाई, एवं नीले रंग का प जोदपूर और नागोर एक चित्र सेली एची थी, जहां रंगों की बाते कुछ अलग थी, बाकी चित्र सेली में कोन कोई अमुख रंग की बात, दो या तिन रंग की बात आ रही, तेकिन जैसे हम जोदपूर जैसे में जाते हैं, तो वहां पर विभिन रंगों की बात आत एसी है हमारी एक हस्त कला है, अब हमारी हस्त कला कौन सी है, लाइट मारती है, लाइट भी लाइट मारती है, एक हस्त कला है, जिसमें काला और कथे रंग का प्रयोग किया गया, वो हस्त कला कौन सी है, बताएगा, रास्ता के एसी कौन सी हस्त कला है, जिसमें काला और कथे रंग का प्रयोग सबसे ज़्यादा हुआ है, हस्त कला में, मेरे अब रखे में बेटा रंग काहा है तो बहुत कपड़े पर कांस रखे कर उसके चारों तरफ कसिदा करी करना है काला कथई रंग हातों से जो कपड़ी पर छापा जाते हैं ब्लोग छापे जाते ही अब हातों से ब्लोग छापे जाते हैं उसमें काला कठे रंग का का इस्तिमाल हो रहा है और वो कोईंसी हर्ष्ट का लाग होता है राजा मलीर मलीर अजरक में है मलीर में है या मगरू में है या सांगा नेरी में है मलीर प्रिंट है जो बाला उतरा जिल्ले की वहां पर कत्थवर नीला रंग या देगा मैंने तुलना काने के लिए आपको समझाया वहां ले गया हूं जहां ले जाना था तो मेरी बाद आप समझ गयोंगे कि कत्थवर काले रंग का इस्तवाल किस हसकलाम हुआ है मली प्रिंट कहां की है बाड़ मेरे की नहीं है अब बालोतरा की बाद क्योंकि बालोतरा अलग जिल्ला बन गया है तो बालोतरा जिल्ले से लगिन अजरक प्रिंट है उसमें किस रंगों का इस्तमाल होता है वो भी बालोतरा का है अजरक प्रिंट में को देख लिया को देखा लाल और निली रंगा लेकिन अजराइक में कपड़े के दोनों और चपाई है लेकिन मनल में कपड़े के एक और चपई यह दखना देखो परिक्षा देनी है और आगे बढ़ना है तो थोड़ा पढ़ना ही पड़ेगा तो यह थी हमारे सेकार चित्य सेली की बात करें तो शेकावडी सेत्र की जो प्रमुख हवेलिया है जैसे लक्समानगड, फतेपुर, मंडावा, जुन्जुनु, मंडावा, विशावू और ये जो सेत्र है इन सेत्रों की हवेलियों के अंदर और पाहर दोनों दिवारों पर चित्रकारी की गई है हवेलिया, सेकावडी सेत्र की जो हवेलिया है, सेकावडी का मनव, सिकर, चुरू, जुन्जुनु और नया जिल्ला, निम का थाना इन चार जी लोग की में जो हवेलिया हैं, उन हवेलियों की दिवार, डिवार के भी अंदर और बाहर दोने तरफ कलाकारी की गई, चित्रकारी की गई, विशेषतार पर कत्थाई और निले रण की कही गई है, ठीके, फिर बात करते हैं, जोगिदास जी की छत्री है, जो अमा दिखने के मलेंगे, ये प्रस्ण आया हुआ है, एक्जाम में फिर से पूचा जा सकता है, कि राजस्तान के इसी कौशी चित्रसली जापे लोग जीवन का द्रश्य दिखाए, लोग जीवन समझ रहे हो, लोग जीवन का मतलब क्या, बताए, लोग जीवन का पतलब, लोग यहां की चित्रसली में लोग जीवन को दर्साया गया है, लोग जीवन का मतलब, हमारा जीवन, हम किस प्रकास जीरे हैं, उन सब की बाते इस चित्रसली की दिवार पर दिखाए गए, लोग जीवन, इसके लाँ आपको क्या मिलेगा, परिवन के साधन मिलेंगे, परिवन, परिवन के साधन मिलेंगे, रोड देज बस मिलेगी, टेंपो मिलेंगे, जीव ट्रक मिलेंगे, हविजाज मिलेंगे, ट्रेन मिलेंगे, इसके लाँ परिवन के चित्रे भी साधन है, वो सब साधन यहां चित्रित किये गए, इसके लाँवा यहां पर चित्रों में मिलता है मल्ल युद्ध कौनसा युद्ध हूए मल्ल युद्ध और क्या मिलेगा कुस्ति मिलती है यह चित्रों प्रस्तिस्टा मईला के लट का लहकृते हूए दिखाना वो की सिलीकी प्रमुख विश्यस्ता है तो वो कुछ बाल तो यह आगे यू रहते हैं यू देखेंगे और वह बाल को इतनी वह मैला समझाती लेकिन वह दोनों परकार की जो लटे हैं नालायक है बार बार आगे आखों के आगे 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 आजाती है वो मैला बार बार आल यू करती लेती यू करती हो कान के पीछे लेती country प्र आप हीद्सपर लेकिन दोनहीं नालायक बाल लटे हैं मेरा बस चले के यहे वह अर ऐसा कर चते हैं उन्योंनिंगे बहुत मेहनत करके, यह और शेपर देकर, उसको इस तरह से बनाया है तो एसी एवने सर नमस्ते मैं बास्वड़ा आगे हूं सर अब तो कब आउंगा मैं 26 तरीको तो एसे चित्र हमारे इस चित्र सली की हविल्यों में दीखाएंगे मेरी बात समझ बागए प्रसे बहुत अलग लग से पूछा दा सकता है कि अभी तक आपने कहीं मल यूट्र वाला चित्र देखा आपने कहीं बताया देखा पड़ा नहीं तो आपके हैं जो भी बोलो डंक से बोलो पता दा कि हांग ना क्या कर रही हो तो एसा चित्र हमने और कहीं देखा ओनली फॉर शेकावड़ी चित्र सलीम देखा तो मल यूद्र मल यूद्र समदे कुष्टी जैसे यूद होता है एक तरफ दो खिलाडी एक तरफ एक खिलाडी होता है और फिर लड़ा जाता है वो मल यूद्र के लाते कुष्टी आपने देखी लोग जीवन परिवन के साधन मैला के बालों के लट यूँँ लराती हुए यो हवाम यू शेखावटी के प्रमुक्षेत्र लक्समांगड, फतेहपूर, मंडावा, मीसाओ, मीसाओ. शेखावटी के प्रमुक्षेत्र लक्समांगड, फतेहपूर, मंडावा, मीसाओ, नवलगड की हवेलियों की दिवारों पर अंदर एवं बाहर दिवारों पर अंदर एवं बाहर, दोनों और सुन्दर चित्र बने हैं, दोनों और सुन्दर चित्र बने हैं, अच्छा यहां पर सरवादी, पहली बार फैस्को पद्धि, आला गिला पद्धि या अराइस पद्धि का प्रयोग जैपू चित्र चेलिम हुआ, कल बात करी, लेकिन यहां सबसे ज़्यादा अराइस पद्धि का उप्योग हुआ है, अराइस पद्धि या आला गिला पद्धि कल बात है, अब आला गिला पद्धि क्या होती है, उसकी बात करते हैं, कि जो प्लाइस की गई जो दिवार है, जैसे अपन ये मखार में अंधृ प्लास्टा करते हैं ना उस चुने की दिवार पर, ट्रम दिवार पर जो चित्र बनाया जाते हैं, उसको अपन आला गिला पद दती या अराइस पद दती या फैसको पद दती कहते हैं और ये फैसको पद दती कहां किये तो ये फैसको जो पद दती ये हमारी इटली से आई है इटली या दखना मैं अभी लिखा रहा हूं फेसको पतेती कहां से ही इटली की इसको पन यहां क्या बोलते हैं अराइस या आलागिला और सेकड़ी सेते में इसको बोला जाता है पाना क्या बोलते हैं पाना कहते हैं कि लिए रो गया तो यह क्या चीज है कि दिवार की जो नम कहा जाता है जो हमारे सगहड़ी सरकी सबसे ज़्यादा चित्र इसी पदति में बनाई और यह फैसकोब पदति हमारी इडली चाहिए TRAER कि लिखेगा कि इस सेत्र में कि इस सेत्र में vardı Chinese py अबलीग आला गिल्ला पद्वति अबलीग फैसको पद्वति दिखा आप प्लस्तर की वी नम दिवारा हम पनाना फैसको प दिखी प्लस्तर प्लस्तर की हुई नम दिवार पर चित्र वो कोश्टक बंद कर दो प्लस्तर मलब प्लस्तर जो अपन करते हैं कारिगर करते हैं ना तो प्लस्तर की हुई नम दिवार पर चित्र कोश्टक बंद नम नम दिवार नम अलग गिली दिवार जो प्लास्तर वाली गिली दिवार पर चित्र कोष्टक बंद तो मैंने बोला है इस सित्र में अराइस पतती आला गिला पतती या फ्यसको पतती का सरवादिक प्रयोग हुआ का सरवादिक प्रियोग हुआ का सरवादिक प्रियोग हुआ यह अगला पुन्द जोगी दास की छत्री जुन्जुनु में जोगी दास की छत्री जुन्जुनु में जुन्जुनु पर कर दो, जुन्जुनु तो कोष्ण में कर दो, तो चत्री पर चित्रकार देवा द्वारा चित्र बनाएगे, यहां के चित्रों में, लिखेड अगला पन, यहां के चित्रों में विशेष लोग जीवन, विशेष लोग जीवन, परीवन के साधन, लोग जीवन परीवन के साधन परीवन के साधन कोमा मल युद्ध मल युद्ध म आदा ल लिखना मल मत करना है ना मल गलत सब्द है मल युद्ध कुष्टी कुष्टी देवी देवता राक्षस तथा एक चित्र में महिला के बालों की लट एक चितर में महिला के बालों की लट लहराते हुए दिखाई गई हैं लहराते हुए दिखाई गई हैं लहराते हुए दिखाई गई हैं यहां के चितर कार चितर बनाने के बाद नाम लिखा कर दें यहां के चितर कार चितर बनाने के बाद नाम लिखा करते हैं अच्सी बात आपके ध्यान रखनी है कि कौन से चितर सेली में चितकार चितर बनाने के बाद नाम लिखते हैं तो वह शेकड़ी चितर सेली और कौन से चितर सेली जहां मालोगी लट? उसके बाद क्या लिखाये है हमीनर यहां के चित्रों में चित्र कारजित्र बनाने के बाद अपना नाम लिखा करते हैं तो यह थी साथ हुमारी राजयस्तान का डूंडार इस्कुल और डूंडार इस्कुल की अमुख चित्रसलिया जिसके हमने चर्चा यहां कर ली अब हमारी चित्रसलिय का अंतिन पाट बसता है और वो है हाड़ोती स्कुल हैदी डाले आगे, next, हाड़ोती स्कुल चोता स्कुल है हमारा हाड़ोती स्कुल हाड़ोती स्कुल की बात रहे हाड़ोती स्कुल में भी हम सबसे पहले किसकी बात करेंगे कोटा चित्रसलिकी कोटा चित्रसलिकी अपन बात करने वाले हैं कोटा चित्रसलिक दो चित्रसलिक और बसती है फिर यह मेट्रसमाब थे फिर हम नए टोपिक और बढ़ने वाले हैं हेड़ी डालेगा कोटा चित्रसलिकी कोटा चित्रसलिक के सबसे पहले स्वण यूग की बात करें देखो हर चित्रसलिक में कहीं तो विकास आया है वो कहीं स्वण उग की बात है वो कहीं कहीं पर सरक्षन या मुगल प्रभाव की बात आई है याना बागी जगे आपको स्वण उग जरू मिल रहा है एसा प्रसन आने की संभावना रख सकता है किस चित्रसलिका स्वण उग किस राजा के सासंकाल को कहा जाता है तो हम कोटा चित्रसलिका स्वण उग केते हैं तो कोटा के माराव उमेज सिंग परतम का सासंकाल जो था वो अमारी इस चित्रसलिका प्रमुख सासंकाल या स्वण उग काल के नाम से जाना जाता है पोटा चितर सली में बहुत अच्छी बात करें, तो यहाँ पर राणियों और नारियों को शिकार करते दिखाया है, बहुत अच्छी विशेष्टा जो अनेको एकजामें पूची गई है, तो वो पूचा जा सकता है कि राजश्ता के इसी कौसी चितर सली, जहाँ पर राणिय और नारियों लोनों को शिकार करते दिखाया है तो वह हमारी कोटा चित्रसेली में दिखा गया है तो वन लाइन लिखेगा सबसे बला लिखेगा स्वणिम्ब सबसे बला लिखेगा स्वणिम्ब कोटा चित्रसेली का स्वणिम्ब माराव उमेज सिंह प्रथम का सासन माराव उमेज सिंह प्रथम का सासन माराव उमेज सिंह प्रथम उमेज सिंह प्रथम दोको उमेज सिंह आपको बुंदी में मिलेंगे उमेज सिंह आपको कोटा में मिलेंगे और उम्य सिंग आपको जोर्पुर में भी मिलेंगे सासक लेकिन सब के पद अलग लगे सब का सासंकाल अलगे नाम सेम है ठेके उम्य सिंग पर्थम का सासंकाल हमारे कोटा चिते सेलिका स्वनिव काल, गौल्डन काल कहलाता है फिर बात ने प्रमुख वरक्स की तो यहां पर खजूर वरक्स को सबसे ज़्यादा चित्धित किया है तो लिखेगा प्रमुख वरक्स खजूर प्रमुख वरक्स से खजूर प्रमुख रंग में नीला, हलका हरा और पिला नीला, नीला रंग आपको मिलता है यहां हलका हरा रंग मिलता है, फिका रंग, हलका हरा रंग और पीना रंग, यह आपको यहां देखने को चित्र में दिखाए देते हैं, चित्र इन रंगों से बनते हैं, वरक्स था आपका खजूर वरक्स, खजूर वरक्स को यहां सबसे ज़्यादा चित्ति की आगा है, खेर बत्तक और मोर्वासुपक्सि में लिखना है सबस्ते कर मॉर्फ आद निकार लिखेगा चित्रकार कौौन कौन से है कोटा में डालू धीना है दालू नूर मोहमदा डालू नूर मोहमद, डालू, नूर मोहमद, लच्छी राम, गोविंद राज, या गोविंद राव, लच्छी राम, गोविंद राव, फिर से बलाओं, डालू, नूर मोहमद, लच्छी राम, गोविंद राव, ये चार चितकार हैं, जो आपको कोटा चित सरी में मिलते हैं, देखे एक डालू राम है, एक केवल डालू है, एक डालू चंद है, या डालू चंद है, अब डालू चंद कहां था, डाल चंद चितकार किस प्रिशली में रहा है, डाल चंद, नाद्वारान डाल चंद कहां था भीटा, जिसने किसी एक साशक का चिते बना है था जोदपुर में रहा है पन्ना पलटा है और देखा है किस साशक का चिते बना है दालचन ने अब गर जाके पढ़ते नहीं हो इसा लगता है गर जाके कोपिया गर पे रखी और खाना ला खाया खाना बनाया और खा लिया वहां गुमने के इदेदर और वापिस वापिस आगे बस यही चलता है सिल्सिला फिर केसे सेलेक्शन होगा आप लोगों का थोड़ा सा पढ़ना पढ़ेगा अंको नरते देखते हुए अब कोई व्यक्ति जवाब देता है तो उस पर आप हस जाते हो ओं खुद को जवाब आता नहीं है और उसने का के नाश्ते वाद से आप हस पढ़े मेंका नहीं दो पर महीं है आपको हसी आगे यह यह आपने अपने लिए हसी है इस के लिए आपनी हसे यह अच्छा है जो जवाब देता है वीधियारती वहां करने की मुझा कि नहीं किना स्टय में करते हैं क्या क्या मतलब निकला इसका आप अपने उपर ह सरहे हैं जो आप हसरें अभीभी तो हसे नहीं और उसको याद करने का प्रयास करें पता नी कौन सा प्रस्ता कब डाल चंद डालू या डालू राम कब आपकी जोली में गिरें और सुमिलित करने के लिए पुछलें आओ आगे बाद लिखेगा विशेस्टाइब पुरुष चित्रों में बड़ी बौहें बड़ी बौहें पुरुष चित्रों में बड़ी बौहें बौहें चानते हैं बौहें क्या होती है बौहें ये जो हमारी मैला है डागों से छोटा कर लेती है और कोटा के जो उनके चित्रों की बौहें बड़ी बड़ी है बड़ी बौहें कॉमा भी सुपर लगते हैं फिर बदा नहीं है भी सी लगते हैं साथ हां तो बी सुपर एक आँक की बात कर रहा हूं मैं चोड़े कंधे लिखेगा चोड़े कंधे गनी डाड़ी मुछे चोड़े कंधे कॉमा गनी डाड़ी मुछे हातों में तल्वा लिए दिखाया गया हातों में तल्वा लिए दिखाया गया कि दिक्ता है पूलु सलग विचैसता वाला दिख रहा है बड़ी बड़ी बढ़ी है चोड़े कंते हैं है अटनि न और गनी डाड़ी मुचे है हाथ में तलवार से निक के रूप में दिखता है आपको इह दिख रहा न non से निक खुंका शेनिक दिख रहा है डर्ण लग जावे ईसा सनी के अमको कोटा चितर सलिम दीखे दे रहा है, फूरों सकवा, फिर बास अता है इस्तरी चितरो में दिर्ग नासी का इस्त्री चित्रों में दिर्ग नासिका दिर्ग नासिका गोल चेहरा और राजपुती वेशबुसा पहने दिखाया है अब बात करते हैं लिशेस्ताओं की और बात करते हैं एक चित्रकार डालू द्वारा राग माला गरंद के चित्र बनाए है चित्रकार डालू द्वारा राग माला गरंद के चित्र बनाए है फिर बात करते हैं यहां के चित्रों में नारियों और रानियों को रानियों द्वारा शिकार करते दिखाया गया है रानियों और रानियों और नारियों द्वारा शिकार करते दिखाया गया गया है इस चित्र सेली पर वल्लब संप्रदाएं को वल्लब संप्रदाई का प्रभाव पड़ा संप्रदाई हमारा वल्लब संप्रदाई का प्रमुख मंदी के राता है वह हमारा नातु दुवारा मंदीर है ना प्रमुख मंदी के रूब में जाना जाता है इस संप्रदाय पर वल्लब संप्रदाय का प्रभाव पड़ा जैसे जोदपूर में नाथ संप्रदाय का प्रभाव पड़ा उसी परकार से कोटा में वल्लब संप्रदाय का प्रभाव पड़ा जहां पर यहां के सासकों द्वारा सिरिनाथ जी की पूजा करते दिखाया गया ह सासकों द्वारा सिरिनात जी की पूजा करते दिखाया गया है ये ती सात्यों हमारी कोटा चितर सेली की जान करें अब हमारी अंतिम चितर सेली बहसती है और वो है अमारी हारती स्कुल की अंतिम चितर सेली और वो लाती हमारी बुंदी चितर सेली बुंदी चितर सेली बुंदी चितर सेली ये पाट समात होने में है बुंदी चितर सेली की बात करेंगे बंदी चित्र से लिखी हम बात करें तो बंदी चित्र से में सबसे पहले हम विकास की बात करें तो राव सुर्जन सिंग का सासंकाल जो है यहां के राजा सुर्जन सिंग उनके सासंकाल में इस चित्र से लिखा सबसे ज़्यदा विकास हुआ है और स्वन्युक काल की बात करे तो यहां के सासक उम्मे सिंग, जो कोटा में उम्मे सिंग प्रतम थे और यहां पर महाराजा उम्मे सिंग थे, उनका सासनकाल इस चिते सली का स्वन्युकाल कहलाता है, यहां के प्रमुग रंगों में हरा, नीला, पिला, लाल, सपेद, इस प्रका के रंगों का इस्तमाल सबस व्रक्ष में बात करें खजूरें और यहां पर सबसे ज़्यादा पशु पक्षि का चितरन वाए बहुत इंप्सेटन की एक मात्र चित्र केंगे जहां सबसे ज़्यादा पशु पक्षियों का स्वर्ग कहते हैं यह इंपोर्टेंट एक्जाम में आने लाइक प्रस्ण आया हुआ धीविट होने की पूरी संभावन रठता है राध्यस्तान की एक मात्य चित्र से लिए जहां सबसे ज्यादा पशू-पक्षू को चित्रित किया है पशू-पक्षियों का स्वर्ग कहलाता है तो उमारी बु नाजते मोर दिखाए गए पेड़ों की डालीओं पर बंदोर द्वारा कला बाजी करते दिखाए गए जिस प्रकार खीँजिजें हमको इस ची चीची करती में दिखाए गए जो विशेस्विशेता पर में जानी जाती है लिखेगा सबसे परर लिखेगा विकास, बुंदी राव सुर्जन सिंग का सासन विशेश तोर पर विकास केलाता है, माकी उमेद सिंग का भी सासन केलाता है, लेकिन सुर्जन सिंग के काल को हम जादा विकास के में लेते हैं, सुर्जन, एक दुर्जन और एक सुर्जन, दुर्जन का भाई सुर्जन, तो सुर्जन के सासन काल म प्रतम है और बुंदी में केवल उमेद सिंग है दोनों के सासन का फरक है तो यह आपको खजूर दिखाई देगा प्रमुख व्रक्ष में बात करें तो खजूर व्रक्ष यहां आपको प्रश्ट भूमि में दिखाई देता है खजूर व्रक्ष रंगों की बात करें लिखेगा रंग हरा पीला लाल सपेद हरा पीला लाल सपेद रंगों का इस्तमाल इसमें सबसे ज़्यादा हुआ हरा पीला लाल सपेद फिर हम बात करते हैं पसु पक्सी या कौनकों से पसु पक्सी दिखा देते हैं शेर शेर हाथी हीरण बंदर शेर हाथी हीरण बंदर मौर और चिडिया मौर और चिडिया मोर तो अमारे जो नास्तिवे मोर यहाँ पर सबसे दिखाए गए फिर बात करते हैं चित्रकार की चित्रकार लिखेगा अहमद अली चित्रकार हैं अहमद अली श्री कृष्ण शामलाल अहमद अली श्री कृष्ण और शामलाल शामलाल यह कुछ चित्रकार हैं जो मैं इस चित्रसली की प्रमुक चित्रकार में जाने जाते हैं अब हम विशेस्ताओं की बात करते हैं क्या-क्या विशेस्ता हैं विशेस्ता हैं अमदली, स्रीकिस्नों, शामलाल यह चित्रकार हैं लिखा? अब विश्य स्थाओं की बात करें राज जी की एक मात्र चित्र से लिए राज जी की एक मात्र चित्र से लिए जो सरवादिक पसू पक्षी पर चित्रित है अत्व इसे पसू पक्षिएं का स्वर्ग कहते है पसू पक्षिएं का स्वर्ग कहते है पस्चु पक्षियों का स्वर्ग कियते हैं फिली कियेगा चित्रों में उमर्टे काले बादल चित्रों में उमर्टे काले बादल उमर्टे काले बादल उमर्टे काले बादल समझ रहे हो जैसे बरसाद आने वाली है ऐसे उमर्ड रहे है काले बादल है ना उमर्टे काले बादल चमक्ती बीजली चमक्ती बीजली कॉमा बहते जरने बहते जरने कलकल करती नदिया कल-कल नदिया कल-कल करती है आप देखना जब नदि का पानी बहता है तो कल-कल-कल-कल-कल करता है इस तरह से आवाज करता हो निकलता है क्योंकि बीच में छोटे-छोटे भटे होते हैं तो पत्तर से होता हुआ पानी जाता है तो कल-कल करता है पानी क्या करता है कल-कल आप आ पाहड़ों पर वोंकिंग करते विए शेर दिखाए गये हैं। पहाड़ों पर घुमते शेर, जुमते हाथीﹹ११। जुम्ते हाथी का मतलब जुम्ते हाथी का मतलब जुम्ते हाथी का मतलब जुम्ते हाथी का मतलब हाथी द्वारा नरत्य करना हाथी जब जुम्ता वो यू गर्दं करता है वो आगे पिछे करता है इस तरह से करेगा तो यह जुम्ते हाथी के लाए देखना उसकी पूंच तो यूं ले भी सकती है, तो हाथी के पूच की सुण्ड है, वो चाये जो कर सकता है, अपने को भी लपट लेता है, तो जूमते हाथी, कौमा, दाहारते शेर, दाहार ते शेर दाहार ते शेर चिंगार ते हाथी दाहार ते शेर चिंगार ते हाथी चिंगार हाथी क्या करते चिंगार ते ज्याएं क्या करती है रंबाती है ना रंबाती बेस बिल्कु सही का तो उसी तसे हाथी क्या करते चिंगारते और लाहारते शेर है प्यम्ळू आपीडों पर कला बाजी दिखाते बंदर पर कलाबाजी दिखाते हैं प्यूम. कर दोचा बंदर को लगता यह भी मेरी विज्याद्री के आगिया दिखें आप दाट में करवा इस तरह कर से तो बंदर भी समझगा क्साथ मेरे पूर्वस दिखें और अपन अपना बंदर में ढूनते हैं तो कलाबाजी दिखा रहे एक पेर से दूसरे डाल पर क्या करें कला पर कलाबा जी दिखा थे बंदर, नाजते मौर एसे करते, नाजते मौर, चीची करती चेडिया दिखाई गई है, चीची करती चीडिया लिखाई गई अब यहां पर मैला चित्र के आँखों का कुछ भी चीज नहीं दिखाई क्या कैसी दिख yat pa क कलरूरा पुलेक नहीं है वहारी होते पतले होते लिप्स कैशे है आँख कैसी कुछ भी नहीं लेकिन एक चित्र में मैला निचे बेटी हुए और पेर के पाउं में कांटा लग गया है तो वो कांटा निकालते दिखाए गया है एक चित्र ऐसा भी है मैला का चित्र के चाहिए कि निचे बेटी हुए और पेर के पाउं से कांटा निकालते हुए और एक चित्र में मैला वि देख रहा एज सा चित्र इस चित्र से लिए में दिखाएगा लिखेगा चित्रों में इस्त्री आपने पेर से कांटा निकालते हुए पेर से कांटा निकालते हुए पहले कांटा लगा फिर निकालते हुए जिसे हीरण उसकी ओर देख रहा है विना बजाते हुए जिसे हीरण उसकी ओर देख रहा हुए देख रहा एशा चित्रा मारा इस चित्रे से में दिखाएगा फिर लिखेगा महाराव रतन सिंह के समय महाराव रतन सिंह के समय रागीनी बेराव और राग माला महाराव रतन सिंह के समय महाराव रतन सिंह के समय रागीनी बेराव एवं राग माला नहीं है राग दीपक है राग माला मत करना है राग दीपक रागीनी बेराव और राग दीपक गरंद के चित्र बने है राग दीपक गरंद के चित्र बने है फिर लिए के अगली विसेश था एक चित्र में महाराव उमेद सिंह द्वारा जंगली सुवर का शिकार करते हुए लिखाया है जंगली सुवर का शिकार करते लिखाया है जंगली ुस्वर का शिकार जंगली सुवर देखा आप आपने बहु बली वाला बाहु बली में हमारी देव सना जंगली सुवर का सिकार करने जाते हैं उसके साथ वो राजकमार जाते हैं और उसके साथ भोला बनने वाला बाहु बली भी जाता है जो पिंग कलर का और ब्लू कलर के जो तीर होते हैं है न कुमार वर्मन की अनाम है उस राजमा भाका जिसके तीरी लगते हैं सब्ज़ lleva वह सुवर ऐक से मार्केट भार दे लिखें जलेते अंगर टे यजल Roman इस में को अगलियाओंदous चित्र में एक अंग्रेश दमपती को पियानो बजाते हुए दिखाया गया है चित्र में एक अंग्रेश दमपती को पियानो बजात वे दिखाया गया है पीयानो बज जाते हुए दिखाया गया है पीयानो जानते आप लोग एक हार्मन होता है हार्मन के उपर केशयो का बड़ा रूपज पेटी नुमा हो था काला रंका जुसको अपर पीयानो बज जाते हुआ अंग्रेज दमपती दिख रहे तो यह थी अमारी बुंदी चित्रसली जिसके हमने जानकरी यहां ले लिए तो हम यहां पर लगबक 16-17 चित्रसलिया यहां पढ़ चुके हैं तो राजस्तांग जितनी बी चित्रसलिया थी उसकी विश्तारी जानकरी आपके सामने मैंने परजेंट कर दी हैं देख लिजिएगा एक मिन्ट का समय आपके पास और जो लेट आ हैं और जो नों नहीं लिखा वो विद्यार्थी चाहे तो किसी परोसी साथ इस देखकर उतने पेज चोड़ दे और उसके बाद कोट्न के ले जा और लिकल दे गए हराते जामने हां हरं बहुत जगे हां तो कि हैं है है प्रसम के ऊपर कre dot करेंगा घूंसा दालूग कि बात करेगा ना जाएगा बागी बातिते है कि एक और विस्यस्ता लिखेगा महाराव उमेचियने अपने राजमहल अपने राजमहल अब राजमहल कोश्टम लिखो तारागड दुर्ग बुंदी राजमहल तारागड दुर्ग हमारा अजमेर में है और एक तारागड दुर्ग हमारा बुंदी में है तो बुंदी वाला तारागड दुर्ग के लाता है अजमेर माले को अपन तारागड का उपना में बाकी वह हमारा अजय मेरु दुर्ग के लाता है तारागर दुर्ग बूंदी कौस्टम लिखा है तो महाराव उमे सिंग ने अपने राज महल में रंग शाला राज महल में रंग शाला कौस्टम लिखो चित्र शाला रंग शाला कौस्टम लिखो चित्र शाला बनाई जहां सुंदर बित्ती चित्रण हुआ है बित्ती चित्रन हुआ है। तो ये थी सा थे उमारी राध्यस्तान की चार इस्कूल वो चार इस्कूल की समस्थे चित्र से लिए यही शमार्थ हो ही। किलिए रहा, समझए आगे आपको, आगे बढ़ें अगे, आगो हमने इतनी चित्र को देख लिए, लेकिन मेंचे जवसक दिया लेकिन देखें कहा, कहा देखने ज़ा एंदर से इस पेज़ा ने चित्र को देख सकते हैं तो राध्यस्ता में कुछ संग्राले बने हुए हैं, बात करते हैं तो अगला पुण डालीगा इसी के आगे चित्रसेली समंधी प्रमुख संग्राले ऐसा लिए चित्रसेली समंधी प्रमुख संग्राले प्रमुख संग्राले प्रमुख संग्राले प्रमुख संग्राले प्रमुख संग्राले चित्रसेली समंधी बात करते हैं त पूच्टक परकास कहां है घब जोदपूर में चबो सेकंड मात करते हैं अपन पौथी खाना पौथी खाना ये संग्राले कम एक लाइबरीडेस के फोफ्री काना कहां है겠지만 अजयआपूर में अनेगों बार इस प्र Gleich काना काम है इस तीथे जयआपूर में लें कि तीसरा बात करते हैं सरस्थी सरस्थी संग्राल, या सरस्थी बंडार करते हैंyer preferences बंडार है वह हैं काईव सुर्देपूर उड़ेपूर कगे ते थे संग्र लए यह bạy नुelcome 2 रशाले संग्राल हमार संग्र में ए हमारा मैं है यह यह जिल चल रालम कंशह शेंग consistent यह थे हमारी चित्रसली समंदी कुछ संग्राले की बाद अलवर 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 अब प्रमुक संस्थान की बात करते हैं प्रमुक संस्थान प्रमुक संस्थान की बात करें सबसे पहले बात करें चीतेरा और धोरा दो सहस्ता हैं चीतेरा धोरा है हमारा जोदपुर में है प्रमुक सहस्ता फिर बात करते हैं अंकन जो सहस्ता है यह हमारी बिलवाडा में है बिलवाडा में है और फिर बात करते हैं टक्खमण 28 तुलीका कलाकार परिशद आज उदेपुर यह सब सहस्ता हमारी उदेपुर में है अंकन है अंकन नहीं तो लिखा है अंकन पेग आयाम राध्यस्तान ललित कला अकादमी यह सब सहस्तान हमारी जैपुर में है यह हमारी कुछ सहस्तान है जो हमारी सित्कला समन्दी थे लिख लीचिए का टॉपिया आपका यही समावत होगा लिखे फिर आगे बढ़ने वाले हैं आज व देपुर जीब दास्ता है अहाँ शुरू का हकता अजिब दास्ता है टक्खमन टॉन्टी एट एक सहस्तान का नाम है टक्खमन टॉन्टी एट उद्यपुर में है टक्खमन टॉन्टी एट यह सेव कर दो इसको इन आए टोपिक लेट टक्खमन टॉन्टी एगंटे टारा मेंटे आज की लास्तारा मेंट की कैसे हैं पुरा लगे लिखा आपके पास दो मिंट है और चित्रसेली को पढ़ लीजेगा फिर मैं नया टॉपिक ले रहा हूं अभी देखें तरह बना अब अधिए व्यूद्व को बनाना आप अजिए दूम में अबट तो इस अधिने एगिए अधिए अधिए झाल झाल थे मा को लिखा बड़े आगे बड़े ना नाय टाप इसे लेगे पनदू आ हमिटा हमिटा फिन अश्जाज को पहोड़। बेट बावे करे चालू करे चालू करना बाट रोको फोड़े सांस ले लो में चालू कर दी चालू कर दी चालू का है चालू करे अपने राजसांग चीतर से लिया पड़ी सतरा अठरा चीतर से लिया पड़ी और दस बारा पेज आपके बरा गए है और टोटल अपने टॉपिक जो कर लिया है अपने जो टॉपिक पड़े है उसमें से अपने जीवन में एक लक्षिथा ह्यूंने टोपिक लिया रिया और परव पड़े है मेलै पड़े हैं लोग नं रदी पड़े हैं लोग नाट्डे पड़े हैं लोग बात्ड़ी पड़े ह awakening लोग गीत पड़े हैं